वेलकम प्रोटीज जुनूबी एफ्रिकन क्रिकेट टीम की 14 साल बाद पाकिस्तान आमद 27 खिलाडी और 11 ओफिशल्स फुसूसी परवास के जरीए कराची पहुंचे मिहमान स्कॉट का होटल में करोना टेस्ट रिपोर्ट मन्फी आने वाले क्रिकेटर्स आइस सोलेशन में प्रैक्टिस कर सकेंगे जुनूबी एफ्रिका की टीम दो टेस्ट और तीन टी-20 मैचस खेलेगी पहला टेस्ट 26 जनरी को कराची में होगा शहबास फैमली के खिलाफ मरी लॉंडरिंग का केस शहबास शरीफ ने अदालत से मारेकल रिपोर्ट देने की इस्तदा कर दी लहोर शहर की सफाई के लिए अपने दोर पे किये एक्दामाद गिनवाते रहे चच्चा से इसहार एक्चेहती के लिए मरीम नवास के एहतसाब अदालत आमद शहबास शरीफ और हमजा शहबास से मुलाकात की अदालत के बाहर लीगी कारकुनान आपे से बाहर मनी लॉंडरिंग की रोक थाम के लिए बड़ी पेश रख FATF की शर्थ पर बिसनेस कंपनीज और इदारों के अकाउंट्स की निगराने शुरूर गाइडलाइन्स के मताबक बैनेफिशल ओनर, सियासी अफराद और मश्टूक बैंक तरसिलात की निशानदही लाजम परार करंसे के तबादले और रिकॉर्ड कीपिंग में बेहतरी की रिपोर्टिंग भी लाजमी होगी कस्टूमर मनी, सिक्योर्टीज और मुतालिका इसासे भी निगराने के दाराकार में शामिल होंगे मलाइशिया में फस्य पाकिस्तानी मुसाफ़र निजी एरलाइन्स की परवास के जरीए कुछ देर में इसलामबाद पहुंचेंगे मलाइशिया नी पी आईए का तयारा खुबसे में ले लिया था बॉइंग सेवन सेवन को बरतानिया में जिर समात केस के तनाजों में रोका गया पियाईय का मलाइशियन अदालत से रुजू करने का फैसला अफगान तालिबान के साबिक अमीर मुला मनसूर के फ्रांट मैं अमार जासर को गामी शनाख्ती कार्ड जारी करने पर एक्शन एफ़ाईय ने नादरा हुकाम समेट मलवस अफ़ाद के खिलाफ मुकद्दमा दर्च करा दिया एफ़ाईय आर के मताबिक अमार जासर बगएर दस्तावईस पाकिस्तान में दाखिल हुआ और कराची में रहाईश इख्यार की नए साल के पहले ही महीने पेट्रोलियो मस्नुआत दूसरी बार महंगी पेट्रोल 3 रुपे 20 पैसे, हाइ स्फीड डीजल 2 रुपे 95 पैसे फी लीटर महंगा मिट्री का तेल 3 रुपे और लाइट डीजल 4 रुपे 42 पैसे फी लीटर महंगा हो गया कराची गंदा भी आलूदा भी सडकों पर कूड़े के धेर और फजाओं में मुश्र सेहत गर्दों गुबार शेहर रकाय दुनिया के आलूदा तरीन शेहरों में सफ़े अवल पर रहने लगा सिंध हुकुमर शेहर को साफ रखने के लिए एक दामात करने में नाकाम जगा जगा पड़े गंद और खराब आबो हवा के बाइस शेहरी शदीद परिशा सांस के अम्रास बढ़ने लगे लाहौर भी कराची बनने लगा गंदगी और कूड़ा उठाने की एक और डेडलाइन खत्ल मगर शेहर मुकंबल साफ ना हो सका वेस्ट मैनेजमेंट कमपनी दावों के बावजूद कच्रा ना उठा सकी आहम मकामाद से किसी हद तक कच्रा उठाया गया गली महलों में सुरतिहाल जूंकितू अब सुरान और अमने की तवार की छुट्टी भी मनसूद पुर्अम अफगानिस्तान का मतलब पुर्अम पाकिस्तान है आर्मी चीफ जनरल कॉमर जावेद पाजवा कहते हैं बैनल अफगान अमन मुजाकरात की हमायद जारी रखेंगे मुश्किल से हासल करदा कामियाबिया पायदार अम और तरकी पर मुनतज होंगी देशत गर्दी के खिलाफ मकामी लोगों ने कलीदी ताववन किया आमी चीफ का कोर हेटकॉार्टरस पिशावर का दोरा सहदी उमूर और बाड़ से मतालिब ब्रीफिंग दी गई पंजाम और खैब पक्तुलखा आज भी धुन्द के सेरे असर हदे निगाह कम होने पर मोटर वेज और हाइवेज पर ट्राफिक की रवानी मतासर रही मुल्क में सफ और भुश्क सर्थी बरकरा बलोचस्तान और बला इलाकों में निजाम जिन्दगी मुंचमिद होकर रह गया मौसम सर्मा में केटू पहाड सर करने का मिशन आलमी कोफ़िमाओं ने आखरी मरहले का सफर शुरू कर दिया दस निपाली कोफ़िमा मुस्सल्सल बारा घंटे पहाड चड़ेंगे रुकावच ना आने पर दोपहर के बाद पहाड सर कर लेंगे सारिफीन के शदीद तहफुजात ने वर्टसैप से पीछे हटने पर मजबूर कर दिया डेटा शेरिंग पॉलिसी में तबदीली मौखर कर दी खबर अजनसी के मताबक वर्टसैप ने पॉलिसी तबदील की डेड लाइन आज फरवरी से बढ़ा कर पंदरा मैई तक कर दी वर्टसैप की नई पॉलिसी के बाद करोडो सारे फीन दीगर अपस पर मंतकल हो चुके इटालियन फुटबॉल लीग पे लासियों की रोमा के खिलाफ शान दान पता लासियों ने रोमा को तीन सिफर से धूल चटाई जर्वन फुटबॉल लीग में यूनियन बर्लिंग ने लिवर कॉसन को एक सिफर से मात दे दी और निपाल के इलाके नवा कोट में फसल की कटाई पर मेले का इनकाद पहातों ने बेलों की लड़ाई कराकर अनाच की दस्तियाबी का जशन मनाया दहाईों पुराने सकाफ़ती इविंट में सेंक्रो अफराद में शर्कत की थे और आपको बताएंगे कि अस्तोर में सता समंदर से दस हजार फिट की बलंदी पर स्केटिंग मुकाबले स्केटिंग मुकाबलों में च्छै टीमों ने हिस्सा लिया जो बलकुल अस्तोर में सता समंदर से दस हजार फिट की बलंदी पर स्केटिंग मुकाबले स्केटिंग मुकाबलों में च्छै टीमों ने हिस्सा लिया स्केटिंग मुकाबलों में बच्चों की टीम भी शामिल है तो मकाबले इस वक जारी है इस तोर में और 10,000 फिट की बलंदी पर स्केटिंग मकाबले है ये स्केटिंग मकाबलों में 6 टीमों ने हिस्सा लिया है और स्केटिंग मकाबलों में बच्चों की टीम भी शामिल है आपको बता रहे हैं अस्तोर में सता समंदर से 10,000 फिट की बलंदे पर स्केटिंग मकाबले जारी है आगे बढ़ेंगे आपको बताएंगे साओधी अरब और मुतहिदा अरब अमारात को कर्स की वापसी का शेडियूल सामने आ गया अंदरून और बैरूनी जराय से लिये गए कर्सों की वापसी के लिए नए पैकच की कोशिशें भी जारी है साओधी अरब को एक अरब डॉलर की वापसी की आखरी तारीख 24 जनवरी है आपको आहम खबर दे रही हैं साओधी अरब और मुतहिदा अरब अमारात को कर्स की वापसी का शेडियूल सामने आ चुका है और इसके मुतालिक मज़िद अफसलात ये हैं कि अंधरून और बेरूनी जराय से लिए गए परज़ों की वापसी के लिए नए पैकच की कोशिशें जारी है बात करेंगे हमारे नुमाएंदे एकराम होती से एकराम होते इस शेडियूल के मुतालिक बताईएगा जी दर अखिकत पाकिस्तान को जो डालरों में खरज़ा वापस करना है उसमें एक पेचिद्गी आ गई है जिससे सुर्तिहाल मुश्किल होती जा रही है साथी अरब ने पाकिस्तान से तीन अरब डालर का जो पैकेज था वो वापस ले लिया था और उसमें से तीन अरब डालर जो वापस करने थे दो डालर का इंतजाम किया था चीन ने एक अरब डालर अब पाकिस्तान की जो जो जायर है फारण करिंसी के उन पे बोज़ पढ़ गया है और 24 तारीख आखरी है जनरी की तो उसको वो देना पड़ेगा लेकिन अमराद से भी एक मतलबा है कि एक अरब डालर जो उनका है वो वापस करें वो भी 24 तारीख को करना है लेकिन इसमें शायद एक साल की तुसीर हो जाए अब जो तुसीर हो सकती है एक राम होती बहुत लो एक रियाँ